कैसे हैं मेरे प्यारे विद्यार्थियों, मैं हूं अभिनव तुषांशु पांडे और आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है अभीप्सा की पूरी टीम की तरफ से। हम कर रहे हैं 10वीं और 12वीं बोर्ड परीक्षाओं की तैयारी और इस तैयारी में आपको एडिशनल मटेरियल मिलता है हमारे प्लेटफॉर्म पर। यहाँ आपको important question, short notes, mind map, ये सारी चीज़ें मिलेंगी और इसके लिए आप प्ले स्टोर पर जाइए और मुफ्त में हमारा एप्लीकेशन इंस्टॉल कर लीजिए। तो हम बात कर रहे थे अर्धचालक इलेक्ट्रॉनिक युक्तियों के बारे में। हम लोगों ने PYQ सीरीज जो है ऑलरेडी शुरू की हुई है और यहाँ पर हम लोगों ने बहुत सारे प्रश्नों का ऑलरेडी डिस्कशन कर लिया है। यदि अभी तक आपने हमारे इन वीडियोस को नहीं देखा है तो आपको जो है ये वीडियोस देख लेने चाहिए, क्योंकि ये, ये सारी जो है जो, अ, जतन किए जा रहे हैं वो आपकी सुविधा के लिए है। अब इसके बाद में आज जो है हम जो प्रश्न जो है छूट गए थे उनके बारे में चर्चा करने वाले हैं। तो हम लोगों ने ये प्रश्न देखा कि एलईडी के बायसिंग को प्रदर्शित करते हुए विद्युत परिपथ का रेखा चित्र खींचिए तथा तथा एलईडी के तरंग दैर्ध्य और तीव्रता को नियंत्रित करने वाले जो, अ, फैक्टर्स हैं उनके बारे में बताइए। चलिए, एलईडी को जो है सबसे पहले हम कैसे प्रदर्शित करते हैं, भाई आप याद करो यहाँ पर ये फोटो डायोड है, यहाँ पर बाहर से प्रकाश आएगा तब जो है विद्युत धारा का प्रवाह होगा। और एलईडी में क्या होता है, एलईडी में जो है जब आप विद्युत धारा प्रवाहित करते हैं तब इसमें से प्रकाश निकलता है, इसलिए एलईडी इस तरीके से दिखाई देता है। फिर एलईडी क्या विद्युत ऊर्जा को किस, क्या विद्युत ऊर्जा को जो है प्रकाश ऊर्जा में परिवर्तित कर रहा है? बिल्कुल कर रहा है। और ऐसी स्थिति में जो है इसे हम कैसे फॉरवर्ड, मतलब कैसे कनेक्ट करेंगे, इसे हम सर्किट में फॉरवर्ड बायस में कनेक्ट करेंगे। जब ये फॉरवर्ड बायस में कनेक्ट हो जाएगा तो जैसे ही परिपथ कंप्लीट होता है वैसे ही यहाँ पर एक विशेष पदार्थ जो है अशुद्धि के रूप में मिलाए गए हैं जो ऊर्जा का उपयोग करके प्रकाश ऊर्जा का उत्सर्जन करने लगते हैं। अब यहाँ पर पूछ रहा है कि विद्युत परिपथ का अब ये कौन-कौन से फैक्टर्स हैं जिन जो तरंग दैर्ध्य और तीव्रता को नियंत्रित करते हैं। हम लोगों ने ऊर्जा बैंड के बारे में पढ़ा है, तो जितना ज़्यादा अधिक ऊर्जा बैंड होगा तो इलेक्ट्रॉन जो है वो संयोजक बैंड से चालन बैंड में जाएंगे और उसके बाद में चालन बैंड में जाकर अपनी ऊर्जा दोबारा से जो है, अ, विकिरण के माध्यम से मुक्त करेंगे और दोबारा से जो है वो संयोजक बैंड में आ जाएंगे। तो ये जो जितना ज़्यादा चौड़ा बैंड होगा उतनी ज़्यादा आवृत्ति या उतना जो है ज़्यादा तरंग दैर्ध्य का, मतलब इसको बदलने से, इसकी चौड़ाई बदलने से हमको अलग-अलग तरंग दैर्ध्य के प्रकाश दिखाई देने लगेंगे। तो ये चीज़ें हम लोगों ने समझी। अब हमको बताइए कि भैया तीव्रता को कैसे, अ, आप जो है मैनेज करेंगे। तो तीव्रता जो है यहाँ पर जितना वो पोट-, विभवांतर यानी कि पोटेंशियल डिफरेंस दिया जाएगा उसके हिसाब से जो है आपके आप, उत्सर्जित प्रकाश की तीव्रता जो है नियंत्रित होगी। क्यों? क्योंकि जो है जितनी ज़्यादा धारा प्रवाहित होगी उतने ज़्यादा इलेक्ट्रॉन जो है संयोजक बैंड से चालन बैंड में जाएंगे और वापस आएंगे और उतनी ज़्यादा प्रकाश की किरणें निकलेंगे। 2019 का यह प्रश्न था और हम लोगों ने इसको बहुत अच्छे तरीके से समझा। आगे देखेंगे कि सौर सेल का जो है अभिलाक्षणिक वक्र खींचिए और बताइए कि सौर सेल निर्माण में अर्धचालक के बैंड अंतराल व प्रकाश अवशोषण क्षमता की कोटि कितनी होती है। हम देखते हैं कि अर्धचालक बैंड में यदि यहाँ पर आई और यहाँ पर वी लें तो सौर सेल, सेल के लिए जो है हमको इस प्रकार से ग्राफ दिखाई देता है। अब यहाँ पर जो है प्रकाश अवशोषण की जो क्षमता होनी चाहिए वो कैसी होनी चाहिए भाई, जितना ज़्यादा जो है सरफेस एरिया मिलेगा, जितना ज़्यादा प्रकाश को अवशोषित करेगा, उतना ज़्यादा जो है विद्युत ऊर्जा का निर्माण होगा। इसलिए प्रकाश अवशोषण क्षमता तो बहुत अधिक होना चाहिए। और अर्धचालक के बैंड अंतराल का जो है क्या हिसाब किताब है, तो यहाँ पर जो है बैंड अंतराल में जो है ऊर्जा का मान 1.5 वोल्ट के आसपास होता है। तो यह प्रकाश की, दृश्य प्रकाश की ऊर्जा को जो है विद्युत ऊर्जा में बदलने में सक्षम होता है। ये चीज़ें हम लोगों ने समझी। 2019 का प्रश्न था। हम बढ़ेंगे आगे। जेनर डायोड क्या है और इसका वोल्टत, वोल्टता नियंत्रक के रूप में उपयोग कर विद्युत परिपथ खींचकर इसका वीआई अभिलाक्षणिक वक्र बनाइए। अब जेनर डायोड क्या होता है, सबसे पहले हम अभिलाक्षणिक वक्र की बात करते हैं। किसी भी डायोड को जो है जब हम क्या करते हैं, जब हम फॉरवर्ड बायस में रखते हैं, मतलब इसको जो है धनात्मक को पी और ऋणात्मक को एन से कनेक्ट करते हैं, तो एक न्यूनतम ऊर्जा स्तर होती है जो कि डिप्लीशन लेयर को तोड़ने के लिए आवश्यक है और उसके बाद में विद्युत धारा का मान बढ़ने लगता है। लेकिन इसी डायोड को जो है जब हम रिवर्स बायस में जो है कनेक्ट करते हैं तब क्या होता है कि रिवर्स बायस में जब हम जो है वोल्टेज जो है बढ़ाते जाते हैं लेकिन विद्युत धारा प्रवाहित नहीं होती और एक स्तर के बाद में बहुत ज़्यादा मात्रा में विद्युत धारा प्रवाहित होने लग जाती है। तो ये जो है अभिलाक्षणिक वक्र है, यहाँ पर जो है हम आई और यहाँ पर वी ले लेते हैं। अब यहाँ पर समझने का प्रयास करें कि ज़्यादातर जो सामान्य जो है पीएन जंक्शन डायोड होते हैं वह रिवर्स बायोस में जो है सही ढंग से काम नहीं करते हैं और इस बिंदु पर आकर जो है इसका ब्रेक डाउन हो जाता है। ब्रेक डाउन हो जाता है मतलब ये पीएन जंक्शन डायोड जो है वो जल जाते हैं और उसके बाद में वह काम करने लायक नहीं रहते हैं। तो ऐसी स्थिति में हम क्या देखते हैं कि हम लोगों ने एक विशेष प्रकार का डायोड बनाया। इस विशेष प्रकार के डायोड का नाम जेनर डायोड रखा और जेनर डायोड एक ऐसा डायोड है जिसे हम रिवर्स बायस में कनेक्ट करते हैं, उसके बावजूद वह खराब नहीं होता क्योंकि उसमें अधिक डोपिंग होती है। ये बात समझने के बाद में हम इसका वोल्टता नियंत्रक के रूप में जो है किस प्रकार से उपयोग कर सकते हैं। तो भैया वोल्टता नियंत्रक के लिए जो है हम क्या करेंगे, हम सबसे पहले जो है यहाँ पर जो है सोर्स ले लेंगे, ठीक है, यहाँ पर जो है हम इनपुट ले लेंगे और इस इनपुट में जो है हम हमारे पास में क्या होगा कि हम जो है यहाँ प्रतिरोध देखते हैं और यहाँ पर जो है हम जेनर डायोड को लगा देते हैं। अब इसके बाद में जो है हमको क्या नज़र आता है कि जेनर डायोड के कारण जो है जैसे ही यहाँ पर जो है विद्युत धारा का मान जो है दिए गए वोल्टेज से अधिक होने लगता है, तब जो है जेनर डायोड से जो है जेनर डायोड जो क्योंकि रिवर्स बायस में है तो यह वोल्टेज की वृद्धि को आ, पचा जाता है और सिर्फ धारा के मान में परिवर्तन होता है। इस प्रकार से जेनर डायोड को वोल्टता नियंत्रक के रूप में उपयोग किया जाता है और यहाँ पर जो है हम रेजिस्टेंस लगा देंगे और फिर हमको यहाँ पर आउटपुट मिल जाएगा। तो रिवर ये हमेशा जो है रिवर्स बायस पे लगाया जाता है और ये क्या करता है कि वोल्टेज के बढ़ जाने के बावजूद वोल्टेज के बढ़ जाने के बावजूद धारा के मान में परिवर्तन को रोक कर रखता है। इस प्रकार से ये हमारे लिए उपयोगी है। कहाँ उपयोग करेंगे इसका, तो आप याद कीजिए कि आपकी आपकी जो है जो टीवी है, आपका जो है जो फ्रिज है, ये सब जो है इलेक्ट्रॉनिक युक्तियां हैं, ये जो है अचानक से घर में वोल्टेज के बढ़ने घटने से ख़राब हो सकती हैं, तो वहाँ पर सुरक्षात्मक दृष्टि से इस प्रकार के परिपथ लगाए जाते हैं। 2020 का प्रश्न था और हम लोगों ने इसको भी हल कर लिया। सौर सेल क्या है? सौर सेल के लिए सिलिकॉन और गैलियम आर्सेनिक अधिक पसंद करने वाले पदार्थ क्यों हैं? सौर सेल एक ऐसी अर्धचालक युक्ति है जो सूर्य प्रकाश को विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित कर सकती है। गैलियम सिलिकॉन, गैलियम आर्सेनिक जो है तो सिलिकॉन जो है वो हमारी अर्धचालक युक्ति है, मतलब ये जो है शुद्ध से, शुद्ध अर्धचालक जो हमारा सिलिकॉन है और उसमें गैलियम और आर्सेनाइड जो है इनका जो है अशुद्धि मिलाई जाती है, क्योंकि ये ऐसे पदार्थ हैं जो बहुत ही कम ऊर्जा के जो है विद्युत प्रकाश को भी अवशोषित करके जो है उसको विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित करने में सक्षम होते हैं। मतलब अगर पिछले चैप्टर की बात करें तो इनका वर्क फंक्शन याद है ना, वर्क फंक्शन, तो इनका वर्क फंक्शन कम होता है, इसलिए जो है इन पर कम आवृत्ति वाले विद्युत प्रकाश पड़ने पर भी यह जो है आसानी से इलेक्ट्रॉनों का उत्सर्जन कर देते हैं और हम विद्युत धारा का उत्पादन कर पाते हैं। 2021 का यह प्रश्न है और हम लोगों ने इसको भी समझ लिया। आगे बढ़ेंगे कि प्रकाश उत्सर्जक डायोड एलईडी क्या है। एलईडी एक ऐसा पदार्थ से बना हुआ अर्धचालक युक्ति है जो विद्युत धारा प्रवाहित करने पर विद्युत धारा प्रवाहित करने पर चालन बैंड से संयोजन बैंड में आते हुए इलेक्ट्रॉन के कारण क्या करता है, विद्युत प्रवाह, प्रकाश जो है उत्सर्जित करता है, दृश्य प्रकाश उत्सर्जित करता है। पारंपरिक कम शक्ति वाले ताप दीप्त लैंपों की तुलना में एलईडी के उपयोग के लाभ लिखिए। भाई वो जो बल्ब आता था ये वाला जिसमें फिलामेंट होता था, और यहाँ पर क्या होता था कि ये फिलामेंट जो है विद्युत धारा के ऊष्मीय प्रभाव के कारण जो है गर्म होता था, और गर्म होने के बाद में इसमें से विद्युत सॉरी इसमें से दृश्य प्रकाश निकलने लगता था। अब यहाँ पर क्या था कि जितनी भी ऊर्जा आप दे रहे हैं उसमें से ज़्यादातर ऊर्जा इसको गर्म करने में ख़त्म हो जा रही थी, और इसके कारण पहला तो जो है आप गर्मी के दिन में ये बल्ब जलाएंगे तो आपको जो है कमरे के अंदर गर्मी लगेगी, आपको पंखा भी चलाना पड़ेगा, और दूसरा कि इससे निकलने वाला प्रकाश जो है वो भी कम होता था। इस प्रकार से इसकी एफिशिएंसी वो कम थी। जब हम एलईडी का उपयोग करते हैं तो वह केवल दृश्य प्रकाश ही उत्सर्जित करता है, ऊष्मीय ऊर्जा का उत्सर्जन न्यूनतम होता है, और इसीलिए जो है यह कम शक्ति के एलईडी बल्ब भी इस वाले बल्ब के बराबर या उससे अधिक की रोशनी कर लेते हैं, और ये हमारे लिए ऊर्जा के बचत का बहुत अच्छा तरीका है। 2021 का प्रश्न है और हम लोगों ने इसका भी उत्तर दिया। अब हम लॉजिक गेट की बात करते हैं। लॉजिक गेट को शुरुआत करने से पहले हम थोड़ी सी चर्चा कर लेते हैं कि अगर हम गणितीय ऑपरेशन करें, यानी कि गणित में जो है अगर हम जो है करते हैं तो हमारे पास में कौन-कौन से प्रक्रियाएं हैं। पहला है जोड़ना, दूसरा है घटाना, तीसरा है गुणा करना और चौथा है भाग देना। यह मूल गणितीय उपकरण है। लेकिन जो है कंप्यूटर या फिर सेमी इलेक्ट्रॉनिक, ये जो इलेक्ट्रॉनिक युक्तियां हैं उनमें जो है ये इन चीज़ों को नहीं समझते, तो वहाँ पर होता है एंड, एंड और नॉट, और इसी को जो है हम आगे बढ़ा के नैंड, नैंड, नॉर, ये जो है और बनाए, और इसकी सहायता से कंप्यूटर गणनाएं करता है। तो अब एंड और नॉट इन सारी चीज़ों को जो है एक एक करके समझने का प्रयास करेंगे। देखिए और गेट का लॉजिक प्रतीक बुलियन व्यंजक तथा सत्य सारणी बनाइए। तो अब जो है हम क्या देख रहे हैं कि जब जो है और में मान लेते हैं हमारे पास दो तार है या दो बटन है, तो पहला बटन ये है, दूसरा बटन ये है, और इन दोनों के बीच में जो है हमको सत्य सारणी बनाना है। तो हम क्या कर सकते हैं, पहला बटन दो स्थितियों में चालू और दो स्थितियों में बंद हो सकता है, दूसरा बटन भी जो है दो स्थितियों में चालू, तो ये चालू बंद चालू बंद। अब यहाँ पर जो है आप लोगों को ये समझना है कि इसका रिजल्ट ए और बी, तो और के लिए जो है हम यूज़ करते हैं ये और सॉरी ये हो गया और, और ये हो जाएगा बी। तो और गेट में क्या होता है कि इन दोनों में से कोई एक भी चालू है तो विद्युत धारा का प्रवाह होता रहेगा। मतलब यहाँ पर हमको एक मिलेगा, यहाँ पर हमको एक मिलेगा, यहाँ पर हमको एक मिलेगा और यहाँ पर हमको शून्य मिलेगा। इसकी कल्पना आप किस प्रकार से कर पाएंगे? इसकी कल्पना आप इस प्रकार से कर पाएंगे कि एक जो ये हमारा बल्ब है इसको चालू होने के लिए क्या हो सकता है। पहला है कि आपने बैटरी ए से जो है बैटरी ए से जो है बटन ए कनेक्ट किया और इससे जो है विद्युत धारा जो है यहाँ पर पहुँच रही है। इसी तरीके से आपने दूसरी बैटरी से भी जो है इसको जो है कनेक्ट किया और यहाँ पर दूसरा बटन लगा दिया बी। अब अगर आपका जो है बटन ए जो है चालू है तब भी विद्युत धारा का प्रवाह होगा, अगर आपके बटन बी चालू है तब भी दो विद्युत धारा का प्रवाह होगा, यदि दोनों हैं तब भी विद्युत धारा का प्रवाह होगा और ऐसी तीनों स्थितियों में आपको बल्ब जलता हुआ मिलेगा। यदि हम बी भी बंद कर दें और ए भी बंद कर दें तब यहाँ पर बल्ब नहीं दिखाई देगा और यही यहाँ पर सत्य सारणी हमको दिखाई दे रही है। 2020 का और उसके बाद 2021 का प्रश्न था, हम लोगों ने बड़ी आसानी से समझा। इस चित्र को जो है आप ध्यान से देखें, ये हमारा और गेट का क्या है, प्रतीक है, लॉजिक प्रतीक है, ठीक है। आगे बढ़ेंगे और हम जो है एंड के गेट का लॉजिक प्रतीक देखते हैं। तो एंड में जो है अब हमारे पास में जो है परिपथ कैसा है कि यहाँ पर आपके पास में बल्ब लगा है, यहाँ पर हमारा बटन है ए और फिर ये हमारा बटन है बी। और अब जो है अब इस बल्ब को जलाने के लिए आवश्यक शर्तों के बारे में थोड़ी सी चर्चा कर लीजिए। तो हम क्या देखते हैं कि यदि ये ए हो गया, ये बी हो गया और ये हो गया ए और ए एंड बी, तो ए एंड बी। अब जो है हम क्या देखते हैं कि यदि ए बटन जो है वो, यदि ए बटन भी चालू है और बी बटन भी चालू है तभी हमको बल्ब जलता हुआ दिखाई देगा, मतलब यहाँ पर वन मिलेगा। यदि ए बटन चालू है लेकिन बी बटन बंद है तब भी विद्युत धारा प्रवाहित नहीं होगी। अगर ए बटन बंद है और बी बटन चालू है तब भी विद्युत धारा प्रवाहित नहीं होगी, और दोनों बंद है तब भी विद्युत धारा प्रवाहित नहीं होगी। इस प्रक्रिया को हम एंड गेट द्वारा प्रदर्शित कर सकते हैं। आपने जो है ये परिपथ ध्यान से देखा होगा तो आपको ये सत्य सारणी समझ में आएगी। ये हो गया एंड गेट और ये इस प्रकार से दिखाई देता है। अगली जो है बात ये है नॉट गेट का जो है मतलब क्या होता है। तो नॉट गेट का मतलब होता है कि जो भी आपको रिजल्ट मिल रहा है आप उसको उल्टा कर दें तो आपको नॉट गेट मिलेगा। मतलब अगर जो है ए में जो है बटन चालू है तो ए नॉट जो है वो बटन बंद दिखाएगा, और यदि जो है ए में जो है बटन बंद है तो नॉट गेट में वो बटन ऑन दिखाएगा। ये इसका 2020 और 2021 में पूछा गया प्रश्न है। लॉजिक प्रतीक, बुलियन व्यंजक और सत्य सारणी हम लोगों ने बना दिया। अब जो है आगे देखेंगे कि निम्नलिखित लॉजिक गेट का नाम बताइए, बुलियन सूत्र लिखिए और सत्य सारणी बनाइए। अब यहाँ पर जो है आपको क्या दिखाई दे रहा है, ये जो है आपको एंड गेट जैसा दिखाई दे रहा है। तो एंड गेट के बारे में अभी अभी हम लोगों ने देखा है कि अच्छा यहाँ पर जो है, यहाँ पर थोड़ी सी जो है चिंता का विषय ये है कि यहाँ पर ये गोला बड़ा है और ये जो है नैंड गेट हो जाता है। अब नैंड गेट का मतलब क्या होता है, not plus not plus and gate. अब ये जो है नॉट प्लस एंड गेट कैसे हो सकता है, तो ये देखिए ये ए है, ये बी है और यहाँ पर हो जाएगा A and B and B और ये हो जाएगा ए एंड बी का ए एंड बी का नेगेटिव। अब यहाँ पर सत्य सारणी बनाते हैं, आपको चीज़ें समझ में आने लगेंगी। यहाँ पर देख रहे हैं ए के लिए वन वन ज़ीरो ज़ीरो, यहाँ बी के लिए वन ज़ीरो वन ज़ीरो। जब ए और बी दोनों जो है ऑन है तब हमको ए एंड बी यानी यहाँ पर वन मिलेगा और बाकी सब ज़ीरो हो जाएंगे। लेकिन not gate क्या करता है कि जहाँ पर वन है वहाँ पर ज़ीरो और जहाँ पर ज़ीरो है वहाँ पर वन दिखाता है, तो ये हो जाएगा ज़ीरो वन वन वन। और ये सत्य सारणी आपको नैंड गेट के लिए मिल गई। 2019 में पूछा गया यह प्रश्न है। आगे देखेंगे ये क्या है, इसको असल में जो है ऐसा होना चाहिए कि ये, ये असल में ऐसा है, ये not gate है न, ये नॉर गेट है। अब नॉर का मतलब क्या होता है, नॉर का मतलब है नॉट प्लस और, और यहाँ पर जो है हम फिर से सत्य सारणी बनाएंगे ए बी ए और बी, और यहाँ पर हो जाएगा ए और बी का नेगेटिव, और यहाँ पर सत्य सारणी बनाएंगे तो यहाँ पर देखते हैं ये हो जाएगा वन वन ज़ीरो ज़ीरो, यहाँ पर हो जाएगा वन ज़ीरो वन ज़ीरो, यहाँ वन वन दोनों ऑन है तो यहाँ पर वन मिला, यहाँ पर एक ऑन है, कोई भी एक ऑन रहेगा तो वन मिलेगा और लास्ट वाले में ज़ीरो मिलेगा। लेकिन not gate क्या करता है, not gate जो है जो वन है उसको ज़ीरो में और जो ज़ीरो है उसको वन में बदल देता है। तो ये जो है नॉर गेट का जो है हमको 2019 का प्रश्न है और 2022 का प्रश्न है, सत्य सारणी भी मिल गया। आगे बढ़ेंगे, ये जो लॉजिक गेट है ये क्या है, तो ये एंड गेट में not gate मिला हुआ है तो नैंड गेट हो गया, और इसके लिए जो है हम लोगों ने सत्य सारणी देखी हुई है। आगे देखेंगे नैंड गेट को निम्न बिंदुओं के आधार पर समझाइए। नैंड गेट का जो है <coughs> संकेत क्या होता है, तो नैंड गेट जो है हमको ये एंड गेट हुआ और एंड गेट के आगे जो है जब बिंदु लगा देते हैं तो ये नैंड गेट बन जाता है, ठीक है। उसके बाद में सत्य सारणी हम लोगों ने इसकी देखी हुई है, बूलियन सूत्र भी देखा हुआ है। बूलियन सूत्र क्या है, नैंड जो है वो होता है ए और ए एंड बी, ये नैंड हो गया, और ए एंड बी का नेगेटिव करने से नैंड हो गया, ठीक है। 2019 का प्रश्न है और सत्य सारणी आप लोगों ने देखी हुई है। इसी प्रकार से यहाँ पर एंड और नॉट तो नैंड गेट है, 2022 का प्रश्न है, और हमको जो है इसका बूलियन सूत्र और सत्य सारणी बनाने में समस्या नहीं होनी चाहिए। इसी प्रकार से यहाँ पर जो है ये और गेट है और और गेट में नॉट लगा देने से ये नॉर गेट हो जाता है और हम सत्य सारणी भी बना सकते हैं, लॉजिक गेट भी बना सकते हैं और बूलियन सूत्र भी लिख सकते हैं। 2022 का प्रश्न है। आगे देखिए ये जो है ये जो चैप्टर है इसमें और कुछ छोटी-छोटी जो है बातें रह गई हैं, जैसे कि कॉमन बेस एम्पलीफायर, ये जो है एक महत्वपूर्ण टॉपिक होता है। तो एक बार जो है जब बारहवीं का पूरा सिलेबस कंप्लीट हो जाए तो उस पर्टिकुलर, अ, टॉपिक के लिए जो है एक और वीडियो बना दी जाएगी। हम मिलेंगे अगले वीडियो में और तब तक के लिए धन्यवाद।